हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब एक बार फिर से आप सब का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल चुरूपीडिया हिंदी पर आज हम जिस देश के बारे में आपको बताने वाले हैं उस देश को यौरॉप का सबसे खुबसूरा देश माना जाता है यह देश चारों तरफ से जमीन से घिरा हुआ है यानि इस देश के किसी भी बॉर्डर पर महासागर नहीं है और साथ इस देश की राजदानी है दो देशों का बॉर्डर यौरॉप की दूसरी सबसे लंबी नदी इसी देश से होकर गुजरती है जबकि यहां है सबसे नहीं मानता है इसलाम यहां पूरी तरह से बैन है दोस्तो आज हम बात कर रहे हैं यौरॉप के खुबसूरा देश स्लोवाकिया की तो देर गिस बात के अपना सीट बेल्ट बांद लीजे अच्छे से और निकलते हैं स्लोवाकिया की एक शांदार सफर पर सबसे पहले बता होकर आप जहां भी नजर घुमाओगे आपको चारों तरफ जमीन ही दिखाई देगी चेक गनराज्ये और ऑस्ट्विया से घिरा ये देश उननीस सो तिरानवे में चेकोस्तो वाकिया से अलग होने के बाद बना था इस देश की कुल आबादी है चोवन लाख तिरेसट हज से स्लोवाकिया के ऑफिशल लेंगविज है और यहां इसी भाषा में लोग सबसे ज्यादा बात करना पसंद करते हैं इस देश की राजगणी हैं ग करें दूसरा अब्या को प्सिति को लिटल्ल बिग शिटी और ब्यूटी ऑन्द दे दैनूब के नाम से भी जाना जाता है हैंबर्ग और लक्संबर्ग के बाद रातिसलावा यौरॉप का तीसरा सबसे अमी शहर है वैसे आम तोर पर कोई भी देश अपनी राज़दानी देश के बीच में रखना चाहता है क्योंकि ये सुरक्षा की नजर से अच्छा होता है लेकिन स्लोवाकिया की राज़दानी बादिसलावा दुनिया के एक मातरैजी राज़दानी है जो दो देशों के सीमाओं से सठी हुई है बादिसलावा उस्ट्रिया और हंगरी के सीमा को छूती है ब्रातिसलावा का फूड और शहर के रेस्टोरेंट्स यहां की पहचान है पूरे स्लोवाकिया में सबसे बड़े रेस्टोरेंट्स सिर्फ ब्रातिसलावा में है ब्रातिसलावा फ्लैक्शिप रेस्टोरेंट्स यहां के सबसे बड़े रेस्टोरेंट्स में से एक है इस रेस्टोरेंट में एक साथ एक हजार लोग बैट कर खाना खा सकते हैं ये शहर स्लोवाकिया देश की टूरिज्म के लिए इसलिए खास माना जाता है क्योंकि यहाँ हर साल इसे शोहर में रहने वाले लोगों से ज्यादा टूरिस्ट घूमने आते हैं जिनकी संख्या हर साल एक मिलियन तक होती है यहाँ घूमने के लिए कई खुबसूरत डेस्टिनिशन्स हैं अगर आप भी स्लोवाकिया की यात्रा करने का मन बना रहे हैं तो दोस्तो इस से शोहर की खुबसूरती देखे बिना बिलकुल वापस ना लौटें दोस्तो स्लोवाकिया में इसाई धर्म को मानने वाले लोग सबसे ज्यादा है लेकिन स्लोवाकिया एक ऐसा देश है जो इसलाम को धर्म नहीं मानता यहाँ धर्म की लिस्ट से इसलाम का नाम हटा दिया गया है जिसके बाद ये माना गया है कि देश में इसलाम आधिकारिक धर्म नहीं है आपको ये जान कर इससे भी ज्यादा हैरानी होगी कि यहां 5000 के करीब मुस्लिम आबादी है लेकिन पूरे देश में मस्जिद एक भी नहीं है यहां मस्जिद ना होने का सबसे बड़ा कारण यही है कि यहां की लोग और सरकार का ये मानना है कि इसलाम धर्म में मस्जिद के जरीए लोगों में नफरत पैदा करने की शिक्षा दी जाती है जिसके वज़े से आतेंगवाद भी बढ़ता है लेकिन इस बात को लेकर यहां कई विवादों का भी सूचना हुआ है हानांकि राजधानी ब्रातिस्लावा के बाहर कोर्दोवा में एक इसलामिक सेंटर बना हुआ है जहां जाकर मुस्लिम नमाज अदा करते हैं यही पूरे देश में अकेली जगए है जहां आकर मुस्लिम नमाज अदा करते हैं लेकिन यह गयर आधिकारिक मस्जिद है और यह बहुत छोटी जगए है यहां मुश्किल से 80-100 लोग ही आप आते हैं स्लोवाकिया में साउंड पलुशन से निपटने के लिए कड़ा कानून बना हुआ है आप 10 बजे सुभह से लेकर शाम 6 बजे तक किसी से खराब व्यवार नहीं कर सकते हला नहीं मचा सकते अगर आप ने ऐसा किया तो पुलिस आपको तुरंत पकड़ सकती है ऐसा करने पर मोटा जुर्माना भी भरना पड़ सकता है दोस्तो यूरोपी महाधुईब की दूसरी सबसे लंबी नदी डैन्यूब स्लोवाकिया की बीच से होकर गुजरती है लंबाई की मामले में ये वोलगा की बाद दूसरे स्थान पर है इस नदी की अपने एक अलग खाश्यद है अट्थाइस सो पचास किलोमीटर लंबी ये नदी दस देशों में भहती है नदी के अलवा दुनिया में शायद ये असे कोई नदी हो जो इतने सारे देशों से होकर बहती हो इस नदी का पानी इतना साफ है कि पूरे स्लोवाकिया देश के घरों में पीने के लिए यही से पानी जाता है इस नदी के पानी में लगबग 102 प्रजातियों की मचलियां रहती है इस नदी के लावा स्लोवाकिया में 1600 से ज्यादा पानी की जरने है जिनका इस्तिमाल पीने के पानी के लिए और स्पा के लिए किया जाता है यहां स्पा के लिए थर्मल, स्प्रिंग्स हैं आप यहां हर दुकान में स्लोवाक्स्प्रिंग्स से बोतल बंद पानी खरी सकते हैं और खास बात यह है कि यह बोटल्स आपके शरीर के हिसाब सही होगी यानि जैसा आपका शरीर वैसा ही आपके लिए पानी अगर आपको स्लोवाकिया के जर्णों में स्विमिंग का मज़ा लेना है तो बैसे नोवा आपके लिए सबसे शानदार जगे है इसे जगे पर 33 जर्ने हैं जहां हजारों टूरिस्ट हर साल आते हैं आपको बता दे कि स्लोवाकिया की महिलाएं पूरे योरॉप में सबसे सुन्दर मानी जाती है इस देश के महिलाओं की लंबाई काफी उची होती है जो यहां की लड़कियों को बाकी देशों की लड़कियों के मुकाबले ज्यादा सुन्दर बनाती है यू सिटी गाइड के नुसार स्लोवाकिया दुनिया के सबसे खुबसूरत महिलाओं के साथ टॉप थ्री देशों में शामिल है इस देश में कम उम्र में शादी करना आम बात है और स्लोवाकिया की महिलाओं भी इस मामले में सबसे आगे है स्लोवाकिया की महिलाओं को कम उम्र में शाधी करना और अपना घर बसाना सबसे ज्यादा पसंद है दोस्तों स्लोवाकिया देश में ट्रांस्पोर्ट सबसे सस्ता है कुछ लोगों के लिए तो यहां हर चीज है बिल्कुल फ्री जैसे इस देश में 26 साल तक के स्टुडेंट्स और 62 साल से उपर की बुजूर्गों के लिए ट्रेन के सुविधा मुफ्त है इस कैटेगरी के लोग किसी भी समय ट्रेन में फ्री ट्रैबलिंग कर सकते हैं लेकिन ये सिर्फ उन देशों के नागरी को या स्थाई निवासों के लिए उपलब्द है जो योरॉप्य संग के सदस से राज्जु है भले ही यहां ट्रेन का सफर फ्री हो लेकिन इसके बावजूद यहां के लोगों को कार में घूमने का काफी शौक है स्लोवेकिया में हर दस में से एक व्यक्ति के पास कार है इस मामले में स्लोवेकिया की लोग पूरे यॉरॉप में सबसे आगे है अब ऐसा हो भी क्योंना, स्लोवेकिया एक अमीर देश जो है, इतना ही नहीं, 2007 के बाद से स्लोवेकिया प्रतिवक्तिकारों का दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक रहा है देश में 2018 में कुल 10,80,000 कारों का निर्मार 5,000,000 लोगों के साथ किया गया था दोस्तो, स्टारा बाइस्ट्री का एक छोटे से स्लोवाकिया गाओं में दुनिया के सबसे सटीक एस्टोनॉमिकल क्लॉख है स्लोवाकिया देश की लाइफस्टाइल काफी लग्जूरियस है लेकिन अफसोस की बात ये है कि इसके बावजूद स्लोवेकिया में 11% लोग बेरोज़गार है जो पूरे यॉरॉप में सबसे ज्यादा है ये बात इसलिए हैरान करने वाली है क्योंकि आकने की मताबिक स्लोवाकिया की लिट्रेसी रेट है 99% सोचे इतना ज्यादा पढ़ेले के होने के बावजूद देश की युवा बेरोज़गार है इतना ही नहीं आपको जानकर हैरानी होगी कि इस देश का लिविंग स्टैंडर्ड काफी हाई होने के बावजूद स्लोवेकिया की सरकार इस देश की हैल्थ सेक्टर पर काफी कम पैसा खर्च करती है स्लोवेकिया देश के कुल भूमी के 40% हिससे में खीती की जगल है इन सब के लावा सिफ 20% हिससे में ही लोग रहते हैं इस देश में 9 नेशनल पार्क हैं जिनमें लगबग 25-100 मीटर की ग्लेशियर, जील और कई सारी पहाड़ी इलाके हैं जिन्हें देखने पर हर साल लाखों टूरिस्ट स्लोवेकिया आते हैं इसके साथ ही स्लोवेकिया में 6000 से भी ज्यादा गुफाइं मौजूद है पूरे यारॉप में ऐसा कोई भी देश नहीं है जहां इतनी सारी गुफाइं मौजूद हो और इन सभी गुफाओं का अपना एक अलग इतिहास है स्लोवेकिया की दोपसीना में दोपसिंस का नामक बरफीली गुफा है इस गुफा का नाम युनेसको वर्ल्ल हेरिटेज की सूची में भी दर्ज है इसके लबा यहां की कास्नो होस का गुफा है सबसे अलग 34 मीटर उची ये गुफा अपने सिंटर कॉलम की वज़े से गिनिज बुक ऑव वर्ल्ल रिकॉर्ड्स में भी शाविल है दोस्तो आपकी जानकारी के लिए बता दे कि पुराने समय से ही अस्त शिल्प कारीगरी में स्लोवाकिया यॉरॉप की अन्य सभी देशों से ज्यादा विकसित है और इस देश में 50 से भी ज्यादा ऐसे चर्च है जो लकडी से बनाए गए है ये सभी चर्च इसलिए भी खास है क्योंकि इन सभी चर्च में एक भी कील का इस्तिमाल नहीं किया गया है सिर्फ चर्च ही नहीं स्लोवेकया में कैस्टल्स यानी महल सबसे ज्यादा है कहा जाता है कि इस देश में 100 से भी ज्यादा कैस्टिल्स हैं जो पूरी यॉरॉप में सबसे ज्यादा हैं और इन कैस्टिल्स को इस देश की शान माना ज्याता है अगर आपको नैच्छल ब्यूटी पसंद है तो सर्धियों में स्लोवाक्या घूमने का सही मौका है सर्वियों की मौसम में स्लोवाकिया बेहद ही खुबसूरत नजर आता है स्लोवाकिया में सबसे ज्यादा देखे जाने वाले खेल फुटबॉल, आइस हॉकी और टैनिस है इस फेस्टिवल का एउजन किया जाता है। इस फेस्टिवल को देखने यॉरॉप दूसरे देशों से भी लोग आते हैं। की वज़र से काफी पसंद है। साथ ही सूप यहाँ खाने का सबसे बड़ा हिस्सा है। तो आपको हमेशा पासपोर्ट साथ रखना होगा अगर पकड़े जाने की दोरान आपके पास पासपोर्ट नहीं है तो आपके खिलाफ तुरंट कारिवाई की जाए कि यहां की लोग परंपराओं को मानने वाले होते हैं अगर आप स्लोवाकिया की किसी भी घर में जाएं तो अंदर जाने से पहले अपने जूते जरूर उतार दे क्योंकि इस देश के लोग घरों में जूते नेकर नहीं झाते हैं यहां लोग अपने महवानों की इद्धित करते हैं इसलिए आप जब कभी किसी स्लोवाकियन्स की घर जाएंगे तो वहां आपको चाय कॉफी जरूर पिलाएंगे। ये इस देश में एक तरह से परंपरा का ही हिस्सा माना जाता है। चलिए अब आपको बताते हैं क्या है यहां का वीजा प्रॉसेस और स्लोवाकिया में घूमने के लिए आपको कितने पैसे खर्च करने पड़ेंगे। आपको बता दे कि आपके पास अगर सारे डॉकुमेंट्स मौजूद है तो आपको वीजा लगबग 25 से 30 दिन के अंदर ही मिल जाएगा। और अगर आप अकेले हैं तो आपको स्लोवाकिया गूमने के लिए 7 से 8 दिन में लगबग 358 युएस डॉलर खर्च करने होंगे। दोस्तो स्लोवाकिया की करनसी है यूरो जिसकी वैल्यू है लगबग 84.44 भारती रुपीस। तो दोस्तो ये था यूरोप के सबसे अलग देश असलोवाकिया कैसा लगब बताईए कॉमेंट्स में।